शहर में कोरोना की दूसरी लहर की शुरुआत होने की पुष्टि कई विशेषज्ञ कर चुके हैं। साथ ही ठंड के कारण सर्दी खांसी के मरीज भी बढ़ने लगे हैं। ऐसे में शनिवार को जिले में 5271 नमूनों की जांच की गई, जिसमें 401 नए संक्रमित मिले हैं। हालांकि जांच में बढ़ोतरी नहीं हो रही है। पिछले कुछ दिनों से 6000 से ज्यादा जांच की जा रही थी। शनिवार को यह जांच 6000 के अंदर ही सिमट गई। पिछले 24 घंटों में जिले में 9 लोगों की मौत हुई। शनिवार को 331 मरीज डिस्चार्ज किए गए। इसमें होम आइसोलेट मरीज भी शामिल है। इसके साथ कुल डिस्चार्ज मरीजों की संख्या 1,02,482 पर पहुंच गई है। साथ ही रिकवरी दर बयानवे दशमलव सत्रह प्रतिशत पर पहुंच गई है। वर्तमान में पाँच हजार तिरसठ मरीज एक्टिव है। इनमें से छह सौ उनचास ग्रामीण, 4414 शहर के हैं। इनमें से 3632 होम आइसोलेट है। 1431 कोविड केयर सेंटर निजी व सरकारी अस्पतालों में भर्ती है। पिछले 24 घंटे में 5271 सैंपलों की जांच की गई। नए मरीजों में 64 ग्रामीण, 335 शहर और 2 जिले के बाहर के हैं। जांच में 14 नए संक्रमित एम्स की जांच में सामने आए। इसी तरह 79 मेडिकल, 34 मेयो, 8 माफूस, 44 निरी, 21 नागपुर यूनिवर्सिटी, एक सौ उनसठ निजी लैब और 42 संक्रमित अलग-अलग केंद्रों पर हो रही एंटीजन जांच में सामने आए। कुल संक्रमितों की संख्या 1,11,190 पर हो चुकी है। इसी के साथ ही 9 लोगों की मृत्यु दर्ज हुई, जिसमें 4 ग्रामीण, 3 शहर और 2 जिले के बाहर के हैं। कुल मृतक 3,645 हो गए हैं।